भारतिय रेल्वे के लिए आज का दिन एक एहतियासिक दिन रहा क्योंकि रेल्वे ने आज कवच्ष तखनीक का सफल प्रिक्शन किया जिसमें दो ट्रेनों को आमने सामने चलाया गया जिसमें एक ट्रेन में रेल मनतरी अश्वनी वैशनव मजूद थे तो दूसरी और एक ट्रेन का इंजन था जिसमें रेलवे बोर्ड के चेर्में सहित अन्य अधिकारी मजूद थे रेल मंतरी अश्वनी वैशनव ने इस प्रिक्षन के कई वीडियो अपने ट्वीटर अकाउंट पर शेर किये हैं आपको बता दे कि जिस ट्रेन में रेल मंतरी अश्वनी वैशनव सवार थे वैट ट्रेन सामने से आ रहे इंजन से 380 मिटर पहले ही रुख गई कवज तकनीक की वज़े से ही ट्रेन ने अपने आप ब्रेक लग गए रेल मंतरी द्वारा एक मिनट का वीडियो शेर किया गया जिसमें लोको पाइलेट वाले कैबिन में रेल मंतरी सहीत अन्य अधकारी दिखाई दे रहे हैं रेल मंतरी अश्वनी वैशनव ने ट्वीट किया कि रेयर एंड टकर सफल प्रिक्शन रहा है कवच ने अन्य इंजन से 300 मिटर पहले ट्रेन को सवचलित रूप से रोक दिया ये रेलवे के लिए एक बड़ी उपलब्दी है क्योंकि इस तकनीक के बाद अब रेलवे इंजनों में स्तापिद होने से कभी भी ट्रेनों की आमने सामने टकर नहीं होगी जबकि रेलवे के अधिकारियों के मताबिक रेल मंत्राले ने वर्षों के शोद के बाद ये तकनीक विक्सित की है कवच को भारतिये रेलवे द्वारा दुनिया की सबसे सस्ती सवचलित ट्रेन टकर सुरक्षा परनाली के रूप में परचारित किया जा रहा है जीरो एक्सिडन्ट के लक्षे को प्रापत करने में रेलवे की मदद के लिए सवदेशी रूप से विक्सित सवचलित ट्रेन सुरक्षा एटीपी परनाली का निर्मान किया गया है कवज को इस तरह से बनाया गया है कि ये उस्तिती में एक ट्रेन को सरचलित रूप से रोक देगी जब उसे निर्दारित दूरी के बीतर उसी लाइन पर दूसरी ट्रेन के होने की जानकारी मिलेगी अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारा फेस्बूक पेज लाइक जरूर करें For settlement, please contact 705-109-1811